Hello everyone and welcome to LEARNEVERYTHING। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा NCERT सिलेबस कराने वाली हूँ। तो आज की इस वीडियो में हम हनीशकल बुक का चैप्टर 9 डेजर्ट एनिमल को पढ़ेंगे। इस चैप्टर में हम ये जानेंगे कि जो डेजर्ट में रहने वाले जानवर है वो किस तरह से कठिन परिस्थितियों में भी अपने जीवन को जीते हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। डेजर्ट यानी कि रेगिस्तान पृथ्वी के सबसे सूखे इलाकों में से एक है और ये कभी-कभी बारिश के बिना महीनों या सालों तक भी चलते रहते हैं, यानी कि इन इलाकों में बहुत कम बारिश होती है। यहाँ तक कि रेगिस्तानी जानवर भी पानी के बिना या चिलचिलाती धूप में लंबे समय तक जीवित नहीं रह सकते हैं। इसलिए उन्हें इस हार्श कंडीशंस यानी कि कठोर परिस्थितियों का सामना करने के लिए अलग-अलग तरीकों को खोजना पड़ता है। उदाहरण के लिए गर्बिल्स, जो कि रेगिस्तानी चूहे हैं, अपने दिन का ज़्यादातर समय रेगिस्तान के सबसे गर्म भाग वाले ज़मीन के अंदर बिल बनाकर बिताते हैं और एक गहरे रंग का कीड़ा जिसे काले बीटल कहा जाता है, वह अपने पैरों पर नमी की बूंदों को पकड़ने में माहिर होते हैं और ये अपनी टांगों को हवा में तब तक ऊपर उठाते हैं जब तक कि पानी की बूंदें उसके मुंह में न गिर जाए। सभी रेगिस्तान रेत के टीलों के समुद्र नहीं होते हैं, यानी कि ये ज़रूरी नहीं है कि हर रेगिस्तान में रेत के टीले हो, कुछ ठोस या पथरीले से भी होते हैं और वहाँ छोटी-छोटी झाड़ियाँ उगाती हैं और कुछ रेगिस्तान तो वसंत ऋतु में रंग-बिरंगे फूलों से जगमगा उठते हैं। अब हम बात करते हैं सांपों की। दुनिया भर में 2300 से अधिक प्रजाति के सांप हैं और इनमें से तो कुछ ऐसे हैं जो 15 सेंटीमीटर से लेकर 11 मीटर से भी लंबे हो सकते हैं। बहुत से सांप ऐसे होते हैं जो नुकसानदायक नहीं होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जो इतने जहरीले हैं कि वे इंसान को सिर्फ एक बार काटने से ही मार सकते हैं। ज़्यादातर सांप अंडे देते हैं, लेकिन कई सांप ऐसे भी हैं जो बच्चों को जन्म देते हैं। अमेरिका के सूखे पथरीले रेगिस्तान में बहुत ही बुरे सांप पाए जाते हैं, जैसे रैटल स्नेक, जिन्हें बेहद खराब माना जाता है। इसकी डरावनी खड़खड़ाहट को 30 मीटर की दूरी तक सुना जा सकता है और साथ ही यह बिजली की स्पीड से हमला भी कर सकता है। रैटल स्नेक, जिसे कभी-कभी रैटलर भी कहा जाता है, जितना संभव हो ये लोगों से बचना पसंद करते हैं। जब कभी भी ये परेशानी महसूस करते हैं तो अपनी पूंछ को सीधा करते हैं और खड़खड़ाहट की आवाज़ निकालते हैं, इस उम्मीद में कि जो घुसपैठिया इनके इलाके में आ गया है वो वहाँ से चला जाएगा।
हालांकि अगर इसकी चेतावनियों को नज़रअंदाज किया जाता है तो ये खतरा महसूस करते हैं और ये कुंडली मारकर काटने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। लेकिन रैटलर, जिसे रैटल स्नेक भी कहा जाता है, ये उस शोर को सुन ही नहीं सकता जो ये अपनी पूंछ से निकालता है। मतलब ये कि सांप सुन नहीं सकते क्योंकि उनके पास कान ही नहीं होते। इसलिए ज़्यादातर सांपों की तरह यह ज़मीन में वाइब्रेशंस यानी कि कंपन की मदद से चीज़ों को सुनता है। अगर कोई इंसान सांप के पास से चलता है तो सांप उसकी हलचल को महसूस कर सकता है, लेकिन अगर वही इंसान ज़ोर से चिल्लाया होता तो वह उसकी आवाज़ को सुन नहीं पाता। अमेरिकी महाद्वीपों में रैटल स्नेक बेहद ही आम है और साथ ही ये जीव बड़ी संख्या में फैले हुए हैं। ये नॉर्थ अमेरिका के कनाडा से लेकर साउथ अमेरिका के अर्जेंटीना तक देशों तक में पाए जाते हैं। ये कई तरह के जानवरों का शिकार करते हैं, जिनमें चूहे, वोल्स वोल्स भी एक चूहे जैसा ही जीव है जो घास, पत्तियां और बीजों को खाता है। चिपमंक्स चिपमंक्स में एक तरह की गिलहरी है जिसकी पीठ पर सफ़ेद काली धारी है और भी अन्य छोटे जानवर शामिल हैं। रैटल स्नेक अपने शिकार को वैनम यानी कि जहर से मारते हैं और दूसरे सांपों की तरह ये भी बदकिस्मत जानवरों को पूरा निगल लेते हैं। कुछ सांपों को हफ्ते में एक बार से अधिक खाना पड़ता है और कुछ जैसे कि बड़े अजगर जो एक बार खाना खा लेते हैं तो एक साल या उससे अधिक समय तक बिना खाए जिंदा रह सकते हैं। मोंगूस यानी कि नेवले झुंड में शिकार करना पसंद करते हैं, लेकिन वे हमेशा खतरनाक शिकारियों से भी चौकन्ने रहते हैं। ये अपनी नाक को होल में यानी कि छेद में डालते हैं। ये अपने पंजों से चट्टानों, पत्थरों को पलट देते हैं और अपने तेज़ तर्रार पंजों से ज़मीन को खरोंचते हैं और खोदते रहते हैं। ये धारीदार नेवले दिखने में काफ़ी अच्छे से लगते हैं। अफ्रीका के कई हिस्सों में ये लगभग 20 के ग्रुप में यात्रा करते हैं। वे भोजन की तलाश में यात्रा करते हैं। उनका भोजन बीटल, मिलीपेड और अन्य छोटे जीव हैं। वे एक साथ शिकार करना पसंद करते हैं, लेकिन अगर उन्हें ऐसी जगहों पर जाने की ज़रूरत है जहां कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है, जैसे कि झाड़ियों या किसी चट्टानों के पीछे, तो वे संपर्क में रहने के लिए ट्विटरिंग जैसी आवाज़ें निकालते हैं। ये काफ़ी चौकन्ना रहते हैं उन जानवरों से जो उनके लिए खतरनाक है, जैसे बाज, चील और बड़े सांप। और जब कभी इन्हें कोई संदिग्ध जीव दिखाई पड़ता है तो ये एक विशेष अलार्म कॉल देकर एक दूसरे को चेतावनी देते हैं। नेवले सांपों को मारने में बड़े माहिर होते हैं। ये बिना खुद को चोट पहुंचाए ही सांप को मार देते हैं। ये इतने तेज़ तर्रार होते हैं, उतनी ही तेज़ी से रिएक्ट करते हैं कि जब कभी भी सांप इन पर हमला करते हैं तो हर बार उसके वार से ये बच जाते हैं। वे लगातार अपने हमलों से सांप को तब तक परेशान करते रहते हैं जब तक कि वह थक नहीं जाता, और जैसे ही वह थक जाता है तो ये उसे मार देते हैं।
सभी फीमेल मोंगूस यानी कि मादा मोंगूस एक ही समय में अपने बच्चों को जन्म देती हैं। फिर इन बच्चों को पूरे ग्रुप के द्वारा एक पुराने दीमकों की मात या एक बड़ी खोखली लकड़ी के अंदर लाया जाता है और यहीं इन्हें बड़ा किया जाता है। जब ज़्यादातर बड़े नेवले खाने की तलाश में बाहर चले जाते हैं तो एक या दो मेल यानी कि नर सदस्य बच्चों की देखभाल करने के लिए वहीं खड़े हो जाते हैं, जब तक कि दूसरे सदस्य उस रात वापस लौटकर नहीं आ जाते। अब एक और जानवर भी है जो रेगिस्तान में रहता है, वह ऊँट है। कई हजारों साल पहले लोगों ने ऊँटों को पालतू बनाया था। वहीं अगर जंगली ऊँटों की बात की जाए तो ये आमतौर पर छोटे-छोटे ग्रुप्स में रहते हैं। लगभग इनका तीस का ग्रुप होता है। उनके पास लंबे घने बाल होते हैं जो उनके शरीर को सर्दियों में गर्म रखने के लिए एक कोट के रूप में काम करते हैं। वहीं गर्मियों में ठंडा रखने के लिए टाइडियर कोट यानी कि पतला कोट होता है। एक प्यासा ऊँट 30 गैलन तक पानी पी सकता है। लगभग 500 गिलास पानी सिर्फ 10 मिनटों में ही पी सकता है। आमतौर पर वह रेगिस्तानी पौधे की नमी से अपनी पानी की ज़रूरत को पूरा करते हैं और ऊँट बिना पानी के 10 महीने तक भी जीवित रह सकते हैं। ऊँट भी दो किस्म के होते हैं। एक जिसे ड्रोमेडरी ऊँट के नाम से जाना जाता है, उसकी पीठ पर एक ही हम्प यानी कि कुबड़ होता है। वहीं दूसरे को बैक्टीरिया ऊँट कहा जाता है और इसके दो हम्प यानी कि
वहीं दूसरे को बैक्टीरियन ऊँट कहा जाता है। इसके दो हम्प यानी कि कुबड़ होते हैं।
हम्प जानवरों को रेगिस्तान में जीवित रहने में मदद करता है। ये स्टोरेज कंटेनर की तरह काम करता है, लेकिन ये पानी को स्टोर नहीं करता। आमतौर पर लोगों का ऐसा मानना है कि ये पानी को स्टोर करता है, बल्कि ये फैट से यानी कि चर्बी से भरे हुए होते हैं। जब कभी भी खाने की कमी होती है तो यही चर्बी ऊँट के खाने की कमी को दूर करती है। और अगर उनके पास कई दिनों तक खाने के लिए कुछ नहीं है तो उनके हम्प यानी कि कुबड़ सिकुड़ जाते हैं, यानी कि कुबड़ का आकार छोटा हो जाता है क्योंकि इसमें चर्बी का इस्तेमाल होता है। ऐसे कई और तरीके हैं जिससे ऊँटों ने अपने जीवन को रेगिस्तान में जीने लायक बना लिया है और उनके मुंह इतने सख्त होते हैं कि तेज कांटा भी उन्हें चुभ नहीं सकता। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। तो इस चैप्टर में हमने देखा कि किस तरह से जो रेगिस्तानी जानवर है वो वहाँ की कठिन परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढाल लेते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो आप इसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.